Hello friends, welcome to our channel Current Affairs Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने वीकली Current Affairs का लेक्चर लेके आया हूं। That is from twenty October से लेकर 9th November तक का ये वीकली Current Affairs है जो कि एमसीक्यू फॉर्मेट में होगा। जो लोग मेरे डेली लेक्चर्स नहीं देख पाते daily current affairs के, वो इस लेक्चर को देख सकते हैं। एग्जाम के लिए याद रखिएगा सारे daily current affairs के भी इसमें क्वेश्चंस इन्वॉल्व रहते हैं। ओके, तो जिन्होंने डेली मिस कर दिया वो इस वीकली को करके पूरा वीक का Current Affairs कवर कर सकते हैं। ओके, लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। आज ज्यादा क्वेश्चंस नहीं है, बट जितने भी क्वेश्चंस हैं वो इस वीक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ओके, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि बहुत मेहनत से मैंने आपके लिए वीकली Current Affairs का लेक्चर बनाया हुआ है। ओके, तो चलिए इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले मैं आपको बता दूं, दिवाली का मैंने ऑफर जो है वो एक्सटेंड कर दिया है। तो आप कहेंगे सर कौन सा ऑफर? 40% मैंने ऑफ कर दिया अपने सारे कोर्सेज में। ये सारे कोर्सेज कहाँ मिलेंगे? मेरे एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करिए, देवाशीष क्लासेस, वहां पर आपको मेरे सारे कोर्सेज अवेलेबल होंगे, नोट्स अवेलेबल होंगे, क्लासेस अवेलेबल होंगी। एक बार जाकर एप्लीकेशन में आपको जो भी कोर्स बाय करना है वहां पर दिवाली न्यू 40 अगर आप कोड यूज करेंगे तो याद रखिए 40% फ्लैट ऑफ मिल जाएगा आपको सारे कोर्सेज के लिए। यानी कि लिमिटेड ऑफर है, सो तुरंत आप जाइए और what application से जाकर आप इन कोर्सेज को बाय कर सकते हैं। ठीक है, General Studies के कोर्सेज हैं, याद रखिएगा यूपीएससी के कोर्सेज हैं, Current Affairs की क्लासेस हैं, ये सब आपको एप्लीकेशन में अवेलेबल हो जाएंगी। ओके, और लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले एक और मेरी बुकलेट है, याद रखिएगा जनवरी से लेके अक्टूबर तक की एक 10 मंथ की Current Affairs की बुकलेट है। करीबन 2000 से ज्यादा MCQs हैं उसमें, जिसमें डायग्राम्स बने हुए हैं, एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है एमसीक्यू में, और एग्जाम पर्सपेक्टिव से क्वेश्चंस आपको इसी बुकलेट से देखने को मिलेंगे। ओके, तो ये बुकलेट भी आपको मिल जाएगी। कैसे मिलेगी? आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा, इस पर आप व्हाट्सएप करिए, आपको इसकी डिटेल्स मैं प्रोवाइड कर दूंगा। आप चाहें तो direct application, that is Dewashish classes application का नाम है, यहां से भी आप डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए वीकली Current Affairs में क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। सबसे पहला question, ISRO has launched India's first analog space mission in which state or union territory? तो किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में इंडिया का पहला एनालॉग स्पेस मिशन जो है वो इसरो ने लॉन्च किया है। ठीक है, मैं आपको बता दूं ये क्यों लॉन्च किया उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, बट इसको लॉन्च किया गया लेह लद्दाख में। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, जो कि एक यूनियन टेरिटरी है लद्दाख, वहां पे इसको लॉन्च किया गया है। और देखिए इसरो का एजेंडा क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव ये है कि यहाँ पर कुछ ऐसी कंडीशंस बनाई जाएं, जैसे मार्स में कंडीशंस होती हैं, मून में कंडीशंस होती हैं, वो कंडीशंस यहाँ पर बनाई जाएंगी जिससे कि आप क्या चैलेंजेस फेस करते हैं जब स्पेस में हम पहुंचते हैं, ठीक है, जिससे हमारे फ्यूचर एक्सप्लोरेशन में आपको आसानी हो सके। ठीक है, तो उसके लिए ये कंट्री का पहला एनालॉग स्पेस मिशन जो है वो लेह लद्दाख में लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो एक तरीके से इंटर प्लेनेटरी हैबिटेट, ठीक है, स्टिमुलेट किया जाएगा यहाँ पर, जिससे कि आप वहां की डिफिकल्टीज, जो चैलेंजेस रहते हैं उसको आप अंडरस्टैंड कर सकेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number second. Recently government ने अप्रूव किया है 177 crore project to develop मुतालापोजी हार्बर, याद रखिएगा मुतालापोजी हार्बर को डेवलप करने के लिए गवर्नमेंट ने इतना या, इतना याद रखिए करोड़ का बजट जो है वो अप्रूव किया है। तो मैंने पूछा ये जो हार्बर है वो किस सिटी में सिचुएटेड है, ठीक है, तो ये है केरल में सिचुएटेड और जगह का नाम है तिरुवनंतपुरम। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, that is Thiruvananthapuram. Okay, direct question आ सकता है, रीडेवलपमेंट स्टार्ट हुई है तो पूछ सकते हैं कि ये हार्बर कहां पर है, तो करेक्ट आंसर होगा that is Kerala, Thiruvananthapuram. Okay, next question, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये मिलिट्री एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। नाइन्थ ज्वाइंट एक्सरसाइज है, इसका नाम है गरुड़ शक्ति 2024, ये स्टार्ट हो गई है। तो मैंने पूछा ये इंडिया और किस कंट्री के बीच की एक्सरसाइज है गरुड़ शक्ति। ओके, ऑप्शंस आपके सामने है। ये एक्सरसाइज नाइन्थ एडिशन की है, 2024 में हो रही है और इंडोनेशिया और इंडिया के बीच की एक्सरसाइज है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी है, that is Indonesia. ये एक्सरसाइज याद रखिए फर्स्ट नवंबर से लेकर ट्वेल्थ नवंबर तक होगी, फर्स्ट नवंबर से लेकर ट्वेल्थ नवंबर तक। और कहाँ पे होने वाली है ये एक्सरसाइज? हो रही है Jakarta, that is at Indonesia में। तो इंडिया में नहीं हो रही है, बट तो भी पूछ सकते हैं आपसे कहाँ हो रही है, तो आंसर भी जकार्ता। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourth, fifteenth edition of joint special force exercise Vajra Prahar, याद रखिएगा वज्र प्रहार एक्सरसाइज जो है अभी रिसेंटली स्टार्ट हुई है। तो मैंने पूछा इंडिया और किस कंट्री के साथ ये एक्सरसाइज है, यहाँ पे फ्लैग बना हुआ है, इसका करेक्ट आंसर यूएसए। इंडिया और यूएसए की एक्सरसाइज है और अभी ये एक्सरसाइज जो है सेकेंड नवंबर से लेकर ट्वेंटी सेकेंड नवंबर तक एक्सरसाइज चलेगी। और ये एक्सरसाइज कहाँ हो रही है? दैट इज एट यूएसए। मतलब ये भी इंडिया में नहीं हो रही है, यूएसए में हो रही है, जबकि आप 2023 का जो एडिशन था वो उमरोई मेघालय में हुआ था, बट इस टाइम ये यूएसए में हो रही है, ठीक है। फिफ्टींथ एडिशन की एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड यूएसए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अभी रिसेंटली किसने चार्ज ले लिया है defence secretary of India? तो फ्रॉम फर्स्ट नवंबर 2024 डिफेंस सेक्रेटरी आ गए हैं, नए डिफेंस सेक्रेटरी हैं। ये मैंने आपसे पूछा इनका नाम क्या है। ऑप्शंस आपके सामने, मैं डायरेक्टली करेक्ट आंसर बता रहा हूं। नए डिफेंस सेक्रेटरी का नाम है राजेश कुमार सिंह। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ए है। 1989 के बैच के आईएएस ऑफिसर हैं, केरल कैडर के, इनको भी डिफेंस सेक्रेटरी जो है वो अपॉइंट किया गया है। Okay, next question, question number six, which Indian bank has been declared as India's best bank for 2024 by the Global Finance Magazine? Okay, तो इस मैगजीन के अकॉर्डिंग वो इंडिया का सबसे बेस्ट बैंक कौन सा है? तो आप सोच सकते हैं कौन से, जहां लंच टाइम बहुत होता रहता है। Yes, the correct answer State Bank of India, that C is the correct answer. Okay, next question, question number seven, to reduce the burden on the Sasan in Gujarat. मैं बता दूं सासन जो है, ठीक है, ये इसी को हम कहते हैं गिर, जो गुजरात में जहां पे आपको तो लायंस है बहुत सारे, ठीक है, तो उसको उसका बर्डन को कम करने के लिए एक न्यू लायन सफारी जो है वो बिल्ड की गई है, उसका नाम क्या है? तो न्यू लायन सफारी गुजरात में ही बिल्ड की गई है। गिर के जो इतना ज्यादा प्रेशर है, बर्डन है लायंस का, उसको रिड्यूस करने के लिए ये नई बर्ड याद रखिएगा सेंचुरी ओपन की गई है और इसका नाम है Barda wild life sanctuary. Okay, तो यहां पर याद रखिएगा न्यू लायन सफारी जो है वो बनाई जा रही है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, that is Barda. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number 8, who has become the new CEO and MD of a multi commodity exchange of India? तो कौन बने हैं नए सीईओ या एमडी? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, मैं आपको इमेज दिखा देता हूं, अगर आप नहीं पहचान पाए तो इनका नाम है प्रवीणा राय। तो D is the correct answer. Directly appointment में क्वेश्चन होगा कि कौन अपॉइंट हुई है, 5 साल के इनका टेन्योर होने वाला है, ठीक है। तो आपसे पूछेंगे कौन अपॉइंट हुई तो आपको बताना है प्रवीणा राय। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ में आते हैं। Who is reappointed as MD and CEO of Axis Bank? Axis Bank एक प्राइवेट बैंक है, ये वापस रीअपॉइंट हो गए, इनका नाम है Amitabh Chaudhry. So A is the correct answer. Okay, next question में आता हूं, देखिए 2027 तक, याद रखिएगा 3 साल का इनको टर्म मिला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 10, recently who appointed as managing director of NAFED by the appointment committee of the committee cabinet. Okay, तो सबसे पहले कौन अपॉइंट हुए ये आपको क्वेश्चन बताना है, फिर इसका फुल फॉर्म भी मैं आपको बता दूंगा। इसका करेक्ट आंसर है दीपक अग्रवाल, आईएएस बैच के ऑफिसर है, याद रखिए आईएएस ऑफिसर है, है ना। दीपक अग्रवाल 2000 बैच के ऑफिसर है, यूपी कैडर के, जिनको अपॉइंट किया गया है एज आ, याद रखिएगा, National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India के, याद रखिएगा, नए डायरेक्टर, आप कह सकते हैं एमडी जो है वो अपॉइंट किए गए, इनका नाम है दीपक अग्रवाल। ओके, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 में। Which type of military aircraft will be manufactured at the Tata Aircraft Complex in Vadodara, India? अभी आपको बताऊं, इंडिया के पीएम और स्पेन के पीएम ने मिलकर इसको इनॉग्रेट किया है, जो कि वडोदरा गुजरात में है। टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स जो कि वडोदरा गुजरात में है। तो कौन से टाइप के मिलिट्री एयरक्राफ्ट जो है यहाँ पर मैन्युफैक्चर किए जाएंगे? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। The correct answer C two ninety five, याद रखिएगा A is the correct answer, that is C two ninety five. Okay, ये मिलिट्री एयरक्राफ्ट जो है वो वडोदरा में बनाए जाएंगे। ओके, और ये जो टाटा का, याद रखिए, ये जो बनाया गया है एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स बनाया गया है टाटा का, याद रखिए it is अब India first private sector final assembly line for military aircraft, तो ये भी आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं question number 12। Recently prime minister Narendra Modi ने, याद रखिएगा, सोरई पेंटिंग जो है वो रशियन प्रेसिडेंट को दी है। मैंने पूछा ये पेंटिंग जो है वो किस स्टेट से बिलोंग करती है, ये देख सकते हैं, ठीक है। ये उन्होंने पेंटिंग उनको गिफ्ट की है। ये पेंटिंग बिलोंग करती है झारखंड से। याद रखिए अभी रिसेंटली आपको पता होगा झारखंड में भी इलेक्शंस होने वाले हैं, बट यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, that is झारखंड। जल्दी से आप मुझे झारखंड के governor, who is the governor of Jharkhand, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number 13। India finishes under 23 world wrestling championship 2024 with how many medals? कितने मेडल्स के साथ इंडिया ने, मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, खत्म किया है, ठीक है, वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप 2024। ऑप्शंस आपके सामने, मैं डायरेक्टली करेक्ट आंसर बताऊंगा। याद रखिए that is option number C, 9 medals, याद रखिएगा 9 मेडल्स में आप देखिए एक गोल्ड है, 2 सिल्वर और 6 ब्रॉन्ज मेडल है। ये चैंपियनशिप हो रही थी तिराना में, याद रखिए कहां पे हो रही थी, तिराना में, अल्बेनिया की कैपिटल है तिराना, जहां पर चैंपियनशिप हो रही थी, है ना।
और इसमें एक गोल्ड जो हमने जीता उसका नाम मैं बता देता हूँ यार कि चिराग चिकारा, याद रखिएगा, इन्होंने ही सिर्फ एक लौता गोल्ड मेडल जीता है। मेंस फ्री स्टाइल 57 केजी में इन्होंने गोल्ड जीता है और एक ही गोल्ड मेडल हमको मिला है, इसलिए उनका नाम मैंने आपको बता दिया है। ओके, नेक्स्ट है अफगानिस्तान ए ने डिफीट कर दिया है किस टीम को to lift 2024 emerging Asia cup 2024। किस टीम को हराया है? देखिए जीता है इस इमर्जिंग एशिया कप को अफगानिस्तान की ए टीम ने। यहाँ पे इंडिया तो पहुंच ही नहीं पाया था फाइनल में, इन्होंने हराया है याद रखिएगा श्रीलंका ए को। तो डी जो है वो करेक्ट आंसर है, ये आपको याद रखना है। श्रीलंका ए को इन्होंने हरा के फाइनल जीत लिया है। ओके, चलिए next question 15, how many medals does India wins in the Japan para badminton international 2024? India ने कितने मेडल जीते हैं यहाँ पर? इंडियन टोटल जीते 24 मेडल्स, याद रखिएगा। तो B is the correct answer. 24 में 6 गोल्ड है, 9 सिल्वर और 9 ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीते हैं। ये चैंपियनशिप टोक्यो जापान में हो रही थी, याद रखिएगा। कहाँ हो रही थी? टोक्यो जापान में। Next, who has become the new chairperson of Airport Authority of India? Direct question आएगा। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के नए चेयरमैन कौन बने हैं? उनका नाम है विपिन कुमार। तो ए जो है वो correct answer, that is Vipin Kumar. Again IAS officer है, बिहार कैडर के 1996 बैच के, और अभी recently airport authority of India के चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं। ओके, और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की बात करूं तो यार 1995 में स्टैब्लिश हुई थी, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। ओके, नेक्स्ट, गुरुदेव श्री श्री रविशंकर जी की मैं बात करता हूं, ठीक है। इनको रिसेंटली, अ, कंट्री का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर मिला है, इनका नाम है honorary officer of the order of Fiji award. Okay, तो अवार्ड किस कंट्री का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है? और ये है फिजी कंट्री, याद रखिएगा फिजी एक आइलैंड नेशन है जो कि अटलांटिक ओशन में सिचुएटेड है। वहां का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर जो है वो श्री श्री रविशंकर जी को दिया गया है। तो correct answer option number B है। Okay, next question number 18, in which city was the Asian arm wrestling cup 2024 held where India achieved runner up position? India की रैंक 2 पे आई थी, ठीक है। ओवरऑल टीम स्टैंडिंग में इंडिया रैंक 2 पे थी। तो ये एशियन आर्म रेसलिंग कप जो है वो कहाँ हो रहा था? ऑप्शंस आपके सामने, इंडिया में हो रहा था, इंडिया में हो रहा था ऑप्शन में भी मुंबई में, ठीक है। और रैंक 1 पे जो रहा है वो रहा है कजाकिस्तान, इंडिया की रैंक है that is second, runner up जो रहा है वो इंडिया रहा है। और जीता किसने इस चैंपियनशिप को? दैट इज कजाकिस्तान ने। Okay, next question number 19, when Ayurveda day 2024 is celebrated? कब सेलिब्रेट किया था आयुर्वेदा डे 2024? इसको सेलिब्रेट किया था option number D, that is 29 October में, ठीक है, याद रखना 29 अक्टूबर। मैं आपको थीम भी बता देता हूँ। थीम थी इस बार की Ayurveda innovation for global health जो है वो इस बार की थीम थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, इंडिया की रैंक है 79 out of 142 countries in rule of law index 2024। इसको रिलीज किया है Washington DC based think tank जिसका नाम है वर्ल्ड जस्टिस रिपोर्ट। मैंने पूछा इस इंडेक्स में टॉप किसने किया है? इंडिया की रैंक तो 79 है, पर टॉप किसने किया है? ऑप्शंस आपके सामने है और इस रैंक में टॉप किया है डेनमार्क ने। याद रखिए किसने टॉप किया है? डेनमार्क ने। इसी बात पे मुझे डेनमार्क की कैपिटल क्या है, ठीक है, what is the capital of Denmark, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो यहाँ पर correct answer that is option number A, Denmark. Okay, next question number 21, union minister of state independent charge है फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का नाम है डॉक्टर जितेंद्र सिंह। इन्होंने इनॉग्रेट किया है नया campus of India first bio manufacturing institute in which city.
तो new campus of India first bio manufacturing institute किस सिटी में लॉन्च किया गया है? करेक्ट आंसर पंजाब की सिटी दैट इज़ मोहाली में। तो बी जो है वो करेक्ट आंसर वो आपको याद रखना है। Okay next question number 22 what is the name of India's first heli ambulance service launch to improve emergency health care access in remote areas? Remote areas में आ, जो जैसे हार्ट अटैक आ गया या कोई मेजर एक्सीडेंट हो गया तो उसके लिए फर्स्ट हेली एंबुलेंस सर्विस जो है वो लॉन्च की गई है। इसको अप्रूव किया है, लॉन्च किया है नरेंद्र मोदी जी ने। और क्या नाम है इसका? इसका नाम रखा गया Sanjeevani. That is option number C जो है वो संजीवनी जो है वो करेक्ट आंसर है, वो आपको याद रखना है। ठीक है, next question number 23, which is the most polluted city in the world based on air quality index release in October 2024? तो कौन सी सिटी वर्ल्ड की सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड सिटी है? इट्स नॉट न्यू दिल्ली। इसका करेक्ट आंसर लाहौर, याद रखिएगा लाहौर सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड सिटी है, तो ए जो है वो करेक्ट आंसर है। न्यू दिल्ली सेकेंड रैंक पर है। Okay, next question of 24, India और स्पेन ने एग्री किया है to celebrate which year as a year of culture, tourism and artificial intelligence between India and Spain. तो किस ईयर को सेलिब्रेट करेंगे ये लोग? तो ये सेलिब्रेट करने वाले 2026 के ईयर को, याद रखिएगा। अभी स्पेन के प्राइम मिनिस्टर जो है वो इंडिया की विजिट पर है। जल्दी से आप मुझे बता दो स्पेन के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है, मैंने बहुत बार पढ़ाया हुआ है आपको। स्पेन के पीएम का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। 2026 को सेलिब्रेट किया जाएगा, याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number 25, which city was awarded, कौन सा award? City with best public transport system. ठीक है, तो 17th urban mobility Indian conference हुई थी, उसमें city with best public transport system किसको मिला है? तो ये अवार्ड दिया गया भुवनेश्वर को, दैट इज एट उड़ीसा को ये अवार्ड मिला है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, दैट इज भुवनेश्वर। ठीक है, उड़ीसा है ना। ये जो 17th इंडियन अर्बन मोबिलिटी कॉन्फ्रेंस हुई थी, याद रखिएगा, इसको एड्रेस किसने किया है? हमारे housing urban affair minister Manohar Lal Khattar जी ने। और ये कॉन्फ्रेंस कहाँ हो रही थी? गुजरात गांधीनगर में। ठीक है, यहाँ पर अवार्ड्स देख सकते हैं, जिसमें मैंने अभी आपको बताया city with best public transport system वो भुवनेश्वर था। Okay, next question number 26, in which country did India's Yashaswini और Krittwika Roy win the women's double title at the WTT Federer Cagliari 2024? तो कहां पर ये टूर्नामेंट हो रहा था? यहाँ पे वुमेन्स डबल टाइटल हमने जीता है। ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। ये टूर्नामेंट हो रहा था इटली में, याद रखिएगा। डी जो है वो करेक्ट आंसर इटली में हो रहा था। और आप देख सकते हैं इंडिया की यशस्विनी और कृत्विका, ठीक है, इन्होंने मेंस वुमेन्स डबल में WTT Federer Cagliari table tennis tournament जो इटली में हो रहा था उसको जीत लिया है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, यहाँ पर आप देख रहे होंगे पर्सन जिनका नाम है रॉड्री। इन्होंने रिसेंटली बैलोन दी और अवार्ड जो है मेंस का फुटबॉल कैटेगरी में वो अवार्ड इन्होंने जीता है। तो मैंने पूछा किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, ये बिलोंग करते हैं स्पेन से, याद रखिएगा स्पेन से बिलोंग करते हैं, A is the correct answer. और वुमेन कैटेगरी में बैलोन दी अवार्ड जो है याद रखिएगा वो भी स्पेन से बिलोंग करती हैं, उनका नाम मैं आपको बताया था, उनका नाम है याद रखिएगा बोनामाती। ओके, तो बोनामाती जो है वो रैंक वन पर है, याद रखना आपको, मतलब एक तरीके से उन्होंने वुमेन्स कैटेगरी में बैलोन अवार्ड जो है वो उन्होंने जीता है और वो भी स्पेन से ही बिलोंग करते हैं। तो ये इनका आंसर था, that is option number A. Okay, next question में आते हैं, that is question number 28। The country first writer village has been inaugurated in Thano village of which state? तो किस स्टेट में ये इंडिया की पहली राइटर विलेज जो है वो इनॉग्रेट की गई है? यहाँ पर राइटर्स आके आराम से कामनेस से लिख सकते हैं और इसका करेक्ट आंसर है that is option number C, Uttarakhand near Dehradun. तो सी जो है वो याद रखिएगा correct answer that is Uttarakhand. Next question, question number 29, which actor has been honoured with the prestigious Akkineni Nageswara Rao award in Hyderabad? Amitabh Bachchan को अवार्ड नहीं मिला है, ये मिला है बीच वाले दैट इज चिरंजीवी को। तो डी जो है वो करेक्ट आंसर है जिनको ये अवार्ड दिया गया है, तो D is the correct answer. Next question number 38, Indian coastal guard, याद रखिए Indian coast guard has launch two fast patrol vehicle. इसका नाम मैं बताता हूं, एक है आदमिया और एक है अक्षर। मैंने पूछा है इसको बिल्ड किसने किया, किसने इसको बनाया है, ठीक है, इसको बनाया है याद रखिए गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। तो ए जो है वो correct answer, Goa shipyard limited ने इसको बनाया हुआ है। Okay, next question number 31, in which country did India win bronze medal? India ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है in the Sultan of Johor cup junior hockey tournament. ये Sultan Johor cup of junior hockey tournament जो है वो कहाँ हो रहा था जहाँ इंडिया ने ब्रॉन्ज जीता है? और रैंक 1 पे जो रहा है वो रहा है ब्रिटेन, याद रखिए ब्रिटेन जो था वो रैंक 1 पर था, ठीक है। इंडिया ब्रॉन्ज मेडल जीता, ये चैंपियनशिप हो रही थी मलेशिया में। तो A A is the correct answer, that is Malaysia. Tournament किसने जीता है? ग्रेट ब्रिटेन ने जीता है। रनर अप जो रही है वो ऑस्ट्रेलिया रही है और इंडिया ने ब्रॉन्ज मेडल इसमें जीता हुआ है। Okay, next question, question number 32, national unity day याद रखिएगा is observed every year on the birth anniversary of Sardar Vallabh Bhai Patel. तो मैंने पूछा है किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल का बर्थ एनिवर्सरी। ऑप्शंस आपके सामने हैं। हम उस दिन राष्ट्रीय एकता दिवस या नेशनल यूनिटी डे सेलिब्रेट करते हैं। उसका नाम है option number C, that is 31 October को सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि इनका बर्थडे था 31 October 1975, ए सॉरी हाँ नाइनटीन एटीन सेवेंटी फाइव सॉरी है ना, तब इनका जन्म हुआ था, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, जिसका correct answer option number C है। देश के पहले प्रधानमंत्री, डेप्टी प्राइम मिनिस्टर और देश के पहले यूनियन होम मिनिस्टर रह चुके हैं ये। Okay, next question number 33, justice K S Puttaswamy pass away, अब इनकी डेथ हो गई। मैंने पूछा है ये किस राइट के लिए इन्होंने बहुत वर्क किया, केस लड़ा सरकार के अगेंस्ट और फाइनली जीत गए, तो ये जज भी रह चुके हैं। और फाइनली इन्होंने राइट टू प्राइवेसी, याद रखिएगा, उसको फंडामेंटल राइट बना के छोड़ा। 2017 में सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में बोला गया right to privacy is a fundamental right. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है। इन्हीं, इन्हीं यही एक लिटिगेंट थे यानी कि अगेंस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो यानी कि पुट्टास्वामी केस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए next question number 34, who has become the new MD and CEO of Punjab National Bank? PNB bank के नए एमडी और सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? उनका नाम है Ashok Chandra, that is A जो है वो करेक्ट आंसर है। ओके, Next question number 35, who is author of the book Ratan Tata life? कौन है इसके ऑथर? रतन टाटा लाइफ इसके ऑथर हैं, याद रखिएगा थॉमस मैथ्यू। तो बी जो है वो करेक्ट आंसर है। Okay, 36, the book Witness to be launch in October 2024 is autobiography of which Indian player? किस इंडियन प्लेयर के, याद रखिएगा मैंने पूछा आपसे, ऑटोबायोग्राफी है जिसका नाम है विटनेस। ओके, और अभी आपने शायद देखा होगा बहुत सारे रेसलर्स ने जो आंदोलन किया था, ठीक है, बृजभूषण के खिलाफ, तो वहीं की एक पर्सन है जिनकी ऑटोबायोग्राफी है, इसका नाम है option number A Sakshi Malik. याद रखना है क्या करेक्ट आंसर है, that is option number A Sakshi Malik. आप इसको याद रखना है, क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number 37, where will Ganga Utsav 2024 be celebrated in November 2024? कहाँ सेलिब्रेट किया जाएगा? ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। The correct answer option A है, that is Haridwar. Haridwar आप सबको पता होगा उत्तराखंड में है, जहां पर एक तरीके से national mission for clean Ganga जो है, है ना, ये Ganga Utsav is being organise by the national mission for clean Ganga जो है वो उसको ऑर्गेनाइज करती है। 4 नवंबर को तो सेलिब्रेट किया जाएगा, मतलब सेलिब्रेशन होगा गंगा उत्सव का। रिवर को कैसे कंजर्व किया सकता है, स्पिरिचुअल उसका क्या इफेक्ट है, किस तरह पब्लिक अवेयरनेस की जाती है क्लीननेस पे, ये सब गंगा उत्सव में बताया जाएगा। Okay, next question number 38, which prime minister economic advisory council chairman and economist Bibek Debroy, आपने इनका नाम बहुत सुना होगा और फेमस इकोनॉमिस्ट थे, प्रधानमंत्री की इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के चेयरमैन हैं और इनके भी रिसेंटली डेथ हो गई। ये किस प्रधानमंत्री के इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के चेयरमैन थे, इनका नाम है that is Narendra Modi. तो नरेंद्र मोदी ने इनको इनके लिए एक बड़ा सा ट्वीट भी किया हुआ है। ओके, तो correct answer option number C है। ओके, तो ऑबिटरीज में भी पूछ सकते हैं कि विवेक देबरॉय किस फील्ड से बिलोंग करते हैं, तो यार कि इकोनॉमिस्ट थे, आप इतना याद रखेंगे काफी रहेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which medal did Mansi Ahlawat win at the senior world wrestling championship in women 59 KG category in October 24? कौन सा मेडल इन्होंने जीता है मानसी अहलावत ने? इन्होंने जीता ब्रॉन्ज मेडल। सी जो है वो याद रखना आपको करेक्ट आंसर है, ठीक है। ये चैंपियनशिप हुई थी तिराना अल्बेनिया में, वहां पर उन्होंने ये ब्रॉन्ज मेडल जीता है। Okay, next question 40, which Indian state is a home of Durgesh Arna, याद रखिए, which Indian state is a home of Durgesh Aranya zoological park? Okay, जो इंडिया का पहला first Indian green building council certification जिसको मिला है। ओके, तो कौन से स्टेट का ये जूलॉजिकल पार्क जो है वो सिचुएटेड है, ये मैंने आपसे पूछा है। इसका करेक्ट आंसर है हिमाचल प्रदेश का है। तो B is the correct answer. इसको इंडिया का पहला Indian green building council certification जो है वो याद रखिएगा इसको दिया गया है दुर्गेश जूलॉजिकल पार्क को। Okay, correct answer that is option number B. Okay, Next, who has become the first Indian to win prestigious Miss Grand International 2024 crown in October 2024? किसने जीता है? उनकी इमेज बनी हुई है, इनका नाम है रेचल गुप्ता। तो डी जो है वो करेक्ट आंसर है, Rachel Gupta is the correct answer. Okay, तो डी जो है वो करेक्ट आंसर था। यहाँ पर जितने भी MCQs हैं इस वीक के वो मैंने आपको इस लेक्चर में कंप्लीट करा दिए। ओके, मैं आपको फिर से बता दूं, मेरा दिवाली का एक्सटेंडेड ऑफर चल रहा है, जहां मैंने ऑफर को एक्सटेंड कर दिया है 40% flat off my all online courses. एक बार आप एप्लीकेशन में जरूर जाकर ये ऑफर का बेनिफिट उठा सकते हैं। कूपन कोड है दिवाली न्यू 40। ओके, अब देखिए मेरी यहाँ पर एक बुकलेट आप देखिए, 9 मंथ Current Affairs, जनवरी सितंबर तक की पूरी Current Affairs है। आपको पता October मंथ की भी मैं Current Affairs ला चुका हूँ, तो वो भी इसमें ऐड हो गई है, ठीक है। और ये बुकलेट आपको कैसे मिल सकती है, ये व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप इस पर व्हाट्सएप करिए, आपको मैं डिटेल्स प्रोवाइड करूंगा। आप चाहे तो एप्लीकेशन से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से भी जाकर आप बाय कर सकते हैं। मैं आपको सैंपल दिखाता हूँ। देखिए एग्जाम आपका है तो बहुत सारे एग्जाम्स आप लोग देते हैं, कुछ लोग क्लैट देते हैं, कुछ लोग यूपीएससी दे रहे हैं, स्टेट सर्विसेज के एग्जाम दे रहे हैं, या देखिए एसएससी वगैरह दे रहे हैं, रेलवे के एग्जाम दे रहे हैं, तो उनके लिए Current Affairs क्विक रिवीजन उनको करना है, तो बुकलेट उनके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। याद रखिएगा बुकलेट कैसे मिल सकती है, मैंने अभी बताया आपको, व्हाट्सएप करिए, आपको डिटेल्स मिल जाएंगी, या तो आप एप्लीकेशन में का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, देवाशीष क्लासेस, उससे भी बाय कर सकते हैं। ओके, उसके साथ साथ मैं आपको एक और बुकलेट दूंगा, क्योंकि इस बुकलेट से सिर्फ काम नहीं बनेगा, आपको साथ साथ में एमसीक्यू प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। तो MCQ with diagram with explanation आपको मिलेंगे करीबन 2000 से ज्यादा MCQs। के साथ साथ और क्या बेनिफिट मिलेगा, पहली बुकलेट तो मैंने अभी आपको बताया 9 मंथ की बुकलेट दूंगा, फिर आपको 10 मंथ की बुकलेट दूंगा, ठीक है, दोनों बुकलेट मिलेगी। इसके साथ साथ अभी आपने मेरा वीकली Current Affair लेक्चर देखा, इसकी पीडीएफ मिलेगी। daily Current Affair लेक्चर आता है, उसकी पीडीएफ मिलेगी। टॉपिक वाइज Current Affairs आती है, उसकी पीडीएफ मिलेगी। मंथली वाइज Current Affairs आती है, उसकी पीडीएफ मिलेगी। स्टैटिक जीके MCQ सीरीज आती है, याद रखिएगा, स्टैटिक जीके के लेक्चर्स आते हैं, उसकी पीडीएफ मिलेगी। सारे बेनिफिट्स एक साथ मिलेंगे। आपको करना क्या है, ये जो नीचे <coughs> व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है पर आप व्हाट्सएप करिए, आपको मैं डिटेल्स प्रोवाइड कर दूंगा कि सारा सब्सक्रिप्शन एक साथ कैसे मिल सकता है, और इवन लाइफ टाइम है। क्या देखिए, कहने का मतलब आगे भी जो भी Current Affairs रहेगी ना, जैसे नवंबर मंथ है, दिसंबर मंथ है, इन सबकी भी Current Affairs इसमें इंक्लूड होती जाएगी। मतलब वन टाइम पे करो और फ्री हो जाओ, आपको लाइफ टाइम में आपको Current Affairs प्रोवाइड करता रहूंगा। ओके, याद रखिए, मैं भी बता दूं, अभी ऑफर चल रहा है, मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना देवाशीष क्लासेस, वहां पर आप जाओगे हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे आपको। क्या मिलेंगे? हैंड रिटन नोट्स। वहां पर आप सैंपल चेक कर लेना, आपको बाय नहीं करना बट स्टिल सैंपल चेक कर लेना, पॉलिटी के, ज्योग्राफी के, हिस्ट्री के, सारे सैंपल ओपन है, इन सैंपल को चेक कर लेना। अभी 40% ऑफ चल रहा है इन कोर्सेज को, आप चाहे हैंड रिटन नोट्स को तो हार्ड कॉपी के फॉर्म में घर में मंगवा सकते हो, चाहो तो सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में भी आप बाय कर सकते हो। टाइम कम है आपके पास, तुरंत ऑफर का फायदा उठाइए और एप्लीकेशन में बेनिफिट्स आप ले सकते हैं। कोई डाउट क्वेरी हो तो ये कॉलिंग नंबर मैंने दे रखा है, और व्हाट्सएप पे या तो आप मैसेज करिए, हम आपका व्हाट्सएप पे भी रिप्लाई करेंगे। ओके, एप्लीकेशन का नाम है देवाशीष क्लासेस। ओके।
अरे क्या एप्लीकेशन में अभी यूपीएससी के जो कोर्सेज है उसमें भी 40% ऑफ है, सब में 40% ऑफ है। इतने महंगे महंगे कोर्सेज अभी बहुत कम कॉस्ट में मिल रहे हैं और इसमें लाइफ टाइम एक्सेस भी मिल रहा है, मतलब पेपर 1 2 3 4 मेंस की सारी क्लासेस, प्रीलिम्स की सारी classes, answer writing, current affairs, सब कुछ इसमें ए टू जेड मिल रहा है। तो तुरंत जाकर जिनके एग्जाम का लेवल बहुत हाई होता है, यूपीएससी को टच करता है, वो इन कोर्सेज को जरूर बाय करिए। ओके, एप्लीकेशन का नाम है देवाशीष क्लासेस, अभी ऑफर चल रहा है, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ। ओके, यहाँ पर हमारा लेक्चर कंप्लीट होता है, बट कुछ लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन नहीं करते, उनको General Studies की क्लासेस की जरूरत होती है। ओके, तो आपके लिए General Studies की क्लास में भी 40% फ्लैट ऑफ मिल जाएगा आपको। अभी आप एप्लीकेशन जाइए, वहां पर पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, ये सारे जितने भी नोट्स याद रखिए क्लासेस हैं, वो सारे आपको General Studies में मिलेंगी और Current Affairs वगैरह सब कुछ मिलेगा। आप इसको बाय कर सकते हैं। याद रखिए अभी 40% फ्लैट चल रहा है, बहुत कम कॉस्ट में आपको क्लासेस मिल जाएंगी। ओके, तो याद रखिएगा हम आपके लिए हर चीज़ बनाते हैं, चाहे वो वीकली Current Affairs हो, चाहे वो मंथली हो। अब आप लोग की डिमांड आ रही है कि सर 10 मंथ की एक जो जनवरी से अक्टूबर उसकी एक बुकलेट बनाइए, एमसीक्यू बुकलेट बनाइए या उसके लेक्चर लीजिए, वो सब भी लूंगा यार, लेकिन आप लोग वीडियो को सपोर्ट तो करो। बहुत मेहनत से, इतनी मेहनत से मैं रात रात जग के इतना कंटेंट ढूंढ के आपके लिए लेक्चर लेके आता हूँ। एटलीस्ट एक रिटर्न में मैं आपसे चाहता हूँ कि वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, जिसमें आपके लिए मैं और लेक्चर बना सकता हूँ। क्योंकि याद रखिए लाइक और शेयर के बटन दबाने से आपका तो कुछ कॉस्ट नहीं लगेगा, बट हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है कि हम और भी अच्छा काम कर सकते हैं। ओके, तो प्लीज़ आप ऐसे चैनल्स को जहां पर आप चाहते हो कि वो लोग कंटिन्यू रखें, उनको लाइक जरूर किया करिए, इसमें वो लोग और भी आपके लेक्चर्स बना सकें। ओके, तो do like का वीडियो अगर आपको लेक्चर पसंद आया हुआ हो। ओके, कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स ओपन, आप वहां पर कमेंट कर सकते हैं। ओके, अब यहाँ पर हम लोग चलते हैं। I hope आपको हर चीज समझ में आ गई होगी और पीडीएफ के लिए मैंने भी आपको बताया सारी चीज आपको इस व्हाट्सएप नंबर पर मिल जाएगी। ओके, यहाँ पर हम लोग चलते हैं। Thank you everyone. जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ।